Hello and welcome all dear student, padhre online classes पे आप सभी प्यारे से बच्चों का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। और मेरे पास लगातार बहुत सारे कॉल और मैसेज आ रहे हैं कि सर फाइनली अब हमने काउंसलिंग तो करवा दी है, अब आगे होगा क्या, रिजल्ट कब आएगा। रिजल्ट तो फाइनली आपका स्कोर कार्ड तो आ चुका है, लेकिन आपकी जो OFFICAL CUT OFF है कितनी रही है फर्स्ट काउंसलिंग की, कब तक आएगी, इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा जैसे आपके SEAT ALLOTMENT LETTER आपको कब मिलेंगे उसके बारे में बात करेंगे। और अगर किसी भी बच्चे का स्कोर अच्छा नहीं गया है और तैयारी करना चाहता है तो उसके लिए मैं बता देता हूं भाई, आपको आपको सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप ऐप इंस्टॉल कीजिए, डेमो चेक कीजिए। और अगर आपको कोर्स ज्वाइन करना है डायरेक्ट ऐप के थ्रू भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके भी अपना कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं भाई, मोस्टली बच्चों ने तो जो है कोर्स ज्वाइन करके अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है, कहीं आप पीछे न रह जाएं। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए है एक साल बाद नेक्स्ट 2025 के Exam में अगर आपको सिलेक्शन चाहिए है तो तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आपको तैयारी स्टार्ट करनी है तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। अब बात करते हैं भाई अपनी, आपके जो SEAT ALLOTMENT LETTER वो कब आएंगे। तो ये देखिए भाई, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट आपको ओपन करनी है। उसके बाद सेकंड जो आपको यहाँ पे शो कर रहा है भाई, जो आपका स्केड्यूल है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही जैसे ये पीडीएफ ओपन हो जाएगी। पीडीएफ ओपन होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे सारी चीजें दी गई है, ठीक है। और अब प्लीज मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कॉल ज़रूर कर सकते हो, मैसेज भी कर सकते हो, लेकिन आप इस वीडियो को ज़रूर देखना और उन सभी फ्रेंड्स के पास भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि उनको भी पता लग सके इस बात का। देखिए ये आपका Exam हुआ था 30 जून को, 30 जून को आपके आंसर की आ चुकी थी और 1 जुलाई को जो है आपका ये क्या था, एक सेकेंड, ये था आपका चैलेंज जो आपने आंसर की ऑब्जेक्शन वगैरह लगाए थे उसके लिए। अब मैं बात करता हूं रिजल्ट की। रिजल्ट आपका 22 जुलाई को आया था। अब जो काउंसलिंग थी 22 से 28 थी, आपकी काउंसलिंग खत्म हो चुकी है। अब यहाँ पे देख सकते हो SEAT ALLOTMENT LETTER जो आपको मिलेंगे 2 अगस्त को, यानी कि आज थर्टी फर्स्ट है और कल और परसों परसों आपको आपके SEAT ALLOTMENT LETTER मिल जाएंगे। अब बात करेंगे जी मिल तो जाएंगे, कैसे मिलेंगे। तो सबसे पहले भाई मैं आपको बता देता हूँ ये चीज़, एक सेकेंड रुकिए। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, यहाँ पे आपको ग्रेजुएट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना है। जैसे 4 ईयर है तो 4 ईयर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आएगा, अभी नहीं है, लॉगिन पे क्लिक करोगे उसके बाद आपसे यूजर आईडी पासवर्ड मांगेगा। जैसे आपने आपका एडमिट कार्ड निकाला था, स्कोर कार्ड निकाला था, जस्ट उसके नीचे आपको जो है आपका SEAT ALLOTMENT LETTER मिल जाएगा, ठीक है। और जो क्वालिफाई नहीं करेगा तो वहां पे नोट क्वालिफाई आ जाएगा।
बाकी जिसका सीट अलॉट होगी उसका लेटर आपको मिल जाएगा। फाइनली यही चीज़ें हमें इस वीडियो में डिस्कस करनी थी। आई थिंक आपके सारे के सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे और उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के पास और ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्यारे प्यारे कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।